क्राइम हो या राजनीती चुनाव हो या आयोजन अब हर मुद्दों पर खुलकर होगी चर्चा देखना ना भूले हमारा कारिक्राम नमस्कार मैं हूँ महेक और आप देख रहे हैं मननस समचार तो चले नजर दालते हैं आज की कुछ खास ख़बरों पर मध्यपूरा सिन्धेश्वर पर भारी पढ़ रहे हैं चार घंटे के लॉकडाउन थेके पर हैं महमद मुनाजर की रिपोर्ट मध्यपूरा जिला के सिन्धेश्वर के ये लोग हैं इनको लॉकडाउन से फर्क नहीं पढ़ता ये सिनहेशवर के लोग है इनको सोशल डिस्टैंसिंग का मतलब नहीं पता जिस तरहां देश और दुनिया में बढ़ते कुरोना संकिर्मार को देखते हुए राजी सरकार के द्वारा 15 मई तक बिहार में संपुर लॉकडाउन लगाया गया है वही कुछ जरूरी समानों की दुकाने सुबर 7 बजे से 11 बढ़े तक खुलने की छूट दे गई है मगर ये 4 घंटे का लॉकडाउन भारी पढ़ते दिख रहा है मगर ये 4 घंटे के लॉकडाउन के दरान बजारों में जरूर से ज्यादा भीड देखने को मिल जाती है ठीक ऐसे ही तस्वीर मधेपुरा जिला के सिंघेशवर थाना छेतर में देखने को मिली है जहां सिंघेशवर शर्मा चौकस लेकर पैट्राल पंप तक सड़कों पर भीश और जाम देखने को मिला है बतादी की दुकानों में आमतिरों की तना भीड देखने को मिली सोशल डिस्कैंसिंग की धर्जियां उर्ती हुई देखी गई बतादी की शनिवार को जिले में अभी तक टोटल 7292 केस सामने आए है ऐसे में आज सुभा सुभा सिंघेशवर में भीड देखी गई है जिसमें सिंघेशवर अंचल अधिकारी वा पिर्खण विकासपद अधिकारी के धिलाई साब साब दिखाई जा रही है अब देखना काफी दिल्चस्प होगा कि जिलाई पिर्शासन इस मामले में क्या कदम उठाता है